तो फाइनली गाइज निकल चुके हैं घूमने के लिए और वहाँ पर जो आपको बताये थे मंदीर तो करने यहाँ प्रोग्राम होने वाला है हेलो एबरीबन स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लोग में गाइज अभी सुभा का 11.44 हो रहा है कल क्या टाइम आज भी में सही हो चुका है और हमारी वाइब पुड़ा खाना पिना भी बना कर रेडी हो चुकी है बाहर का यहां से मौसाम आपको पड़्डे दिखला देते हैं पुड़ा बढ़ा रहता है चली आप खाना पिना खाते हैं अभी निकालेगी अभी गई है करेंगे तो आधी होप सही हो जाएगा मेरा तो काम मेर आठ सुवह करीब शर्या वजूष मेज़े उठते हैं सबसे पहले जो अभी ये ब्लॉग बना रहा है इसको कल रात तक तो भॉछ बनाइंगे कल इसको को होकर जैसे ही उठेंगे पहले तो ब्लॉग को इडिटिंग करते हैं फिर अप्लोडिंग में लगाते हैं यहाँ पर नेट वर्क भी बहुत शुरू है तो सारा प्रोग्रेस एक दिन का लग जाता है इडिटिंग करना अप्लोडिंग करना उसके बाद वीडियो को पब्लिक करना तो आजका ये सारा दिन का फिर से बनेगा और आप सब शुक्रिटिंगे प्लोड यहाँ का लीजेगा चनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लिजेगा चलिए खाना पीना चली गई है निकालने के लिए खाना पिना आता है खाना पिना खाते हैं फिर आज देखते हैं कहीं अगर घूमने जाए तो बेटर है आपको बाहर का भी भीव दिखलाएंगे बारिस इतना हो रहा है तो एक बार मेरा मन कर रहा है कि जाए नदी के किनारे और देखे पानी आप सबको दिखलाएंगे कि चलिए पहले खाना पिना खाते है जब तक काईच खाना ने आ रहा तो पर बिस्किट खा रहे हैं खाना भी निकल रहा है दोस्तों हमारा बिस्किट भी खतम हो गया है लाश्ट बिस्किट है ज्यादा लेट हो जाने के कारण हमें भूक लग ग खाना भी आ गया है दाल भात चुक्त हमारा खाना पिना हो चुका है अब यह बैठी आज खाना और देख सकते हैं यह रास्ता और सामने में एक मंदीर है वह मंदीर जहां पर आज तक नहीं गये हैं इसी दिन आपको वहां का टूर करवाएंगे अभी तो फिलाले से नदी के तरफ जा रहे हैं घुमने तो बने रही है हमारे इस ब्लॉग में दोस्तों पहुंच गए दुर्गा मंदीर यह थोड़ा परनाम कर लेते हैं दोस्तों अब चढ़ेंगे इस पूल पर आपको बहुत ही उचा सीड़ी है यहां से यह सामने में दुर्गा मंदीर और इधर पुरा मार्केट बिख़णा पड़ा हुआ है हम भी आगे हैं उपर इधर का सीन देखिये रेलवे ट्रेक और इधर पाबर हाउस रेलवे स्टेशन अपना चलते हैं आगे पूल पर पानी भी देखिए यहां पर जम गिए तो रेलवे ट्रेक के सामने गाई देखिए यहां पर नीचे में दुकान वगारा फुट फाट पर जैसे दुकान लगता इसे लगा के रखे हुए हैं और यहां पर देखिए यह अपना बगवा चौक और यह रहा मंदीर हनुमान जी का बहुत बड़ा मंदीर है तो यह हो गया और सामने में पूलिया भी है और इधर से एक ट्रेन पास हो रही है तो इसका आपको टाइमलेफ्स वीडियो देते हैं तो दोस्तो गारी जा चुका है और इधर से भी जश्ट गारी पाड़ हो रहा है बहुत बड़ा माल गारी था यह तो अब जा रहा है यहां पर देखिए कितना अजमी अब कुरॉस करने लगे हैं चलिए और आगे चलते हैं अब जय हन्मान और यह अपना बगवाद चाहूँ सो फैनली दोस्तो आच चुके हैं नदी के पास यह देखिए वहां पर है नदी और यहां पर बना हुआ पानी का लेवल पानी यहां पर पुड़ा भर जाता है जहां पर मैं भी खड़ा हो यहां पर डुबाओ पानी आ जाते है इस पत्थर तक पानी आ जाता है यह रहा नदी और इसके उपर चहरते हैं यह सीड़ी है जिसके उपर की बैठे हुए है उसके रेलिंग पर और यहां से मजा उठा रहा है नदी का सामने में पूल भी है वहां पर ज़र देखिए ना हो जा रहा है एक और मौसम भी देखिए जवर जस्त हो रखाया बारीस वाला अभी एक-एक बुंद पर रहा है जो कि पानी में आप सब देख सकते हैं बुंद बुंद नदी सब्सक्राइब आपना नदी सब्सक्राइब करते हैं यहां सब निकल रहे हैं कि दोस्तो आज घर पर मन नहीं लग रहा था इसी करण निकल गए पैदल पैदल घुमते आ चुके थे यहां नडी के पास जा रहे हैं घर और यह जो गाची देख रहे हैं यह पूरा डूब जाता है यह रोड पर भी पानी आजाता है समय पूल पर साय थे तब पर भी मालगारी निचे से गुज़र रहा था अभी देखिए अभी भी मालगारी गुज़र रहा है तो यहीं समसब पाढ़ हो जाएंगा उस तरब देखिए बहुत आदमी यहां पर भी इंतिजार कर रहे हैं तो गाइज आचुके हैं रोड पर और जा रहे हैं पैदल पैदल अभी दो किलो मिटर और जाना है दोस्तों आगए हैं पूल के पास लेकिन जाएंगे पूल के नीचे से नहीं तो चाहड़ते चलते हैं खड़ाब हो जाएगा हमारा तो जाएंगे इस तरफ से दोस्तों आप ताला लगा हुआ है इसका मतलब छट पर पुरा पसीना पसीना हो रखा है जहरा तो फाइनली गाईज आ चुके हैं छत पर और पूरा बादल घेड़ चुका है देख सकते हैं बादल का क्या ही रंग रूप है और वहां पर जो आपको बताये थे मंदीर तो कल यहां प्रोग्राम होने वाला है तो कल जाएंगे घुमने के लिए और प्रोग्राम देखने के लिए तो आप सब कल का प्लोग देखना नहीं भूरिएगा चली अब चलते हैं नीचे कभी भी बारिस हो सकता है अभी देखिए नीचे में बैठी हुए और पुरा बारिस बारिस हो रहा था यहां बैठकर मजे डर रही है बारिस का दोस्तों रात का खाना आ चुका है एक परोठा और यह सब आलू भर कर रोटी बना हुआ है देख लिए आज रात का खाना यहीं है आलू पराठा और यह चटनी हो जाएगा थाली घाइज खाना पीना मस्त हो चुका है मचरदानी भी लग चुका है चले अब सोने के लिए आई होप सो आपको यह नोर्मल सा ब्लो जाएगा ता